पैसा कमाने का शॉर्टकट,
फिर बोली है, मेरे से बता रही थी कि आ, आलम के परिवार से अभी तक अकाउंट और कैश मिला के हम एक साल के अंदर पचास लाख तक ले चुके हैं, तुम भी यही सब काम करके और पैसा कमा लो।
हुँ। हुँ।
फर्जी सोशल मीडिया अकाउंट से ब्लैकमेलिंग।
वगैरह जो आते हैं।
हाँ, इनका इंस्टाग्राम अकाउंट, छः इंस्टाग्राम अकाउंट है, सात फेसबुक अकाउंट है, चार सिम है। आप चेक करेंगे तो इनसे मिलेगा और उसी से लोगों को मतलब ये फंसाती हैं।
देश ही नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश में भी साइबर क्राइम के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। आजकल फेसबुक और व्हाट्सएप पर फेक प्रोफाइल के जरिए भोले भाले लोगों को महिलाएं अपने जाल में फंसाती हैं और फिर उनसे पैसे की डिमांड करती हैं। इसी क्रम में प्रयागराज में पढ़ाई करने वाली एक युवती ने अपने ही दोस्त के ऊपर गंभीर आरोप लगाए। बलिया की रहने वाली युवती ने अपनी महिला दोस्त पर साइबर क्राइम के माध्यम से लोगों को ब्लैकमेल करने का आरोप लगाया। युवती का कहना है कि उसकी दोस्त सोशल मीडिया पर फेक आईडी के जरिए लोगों को अपने झांसे में लेती है, अपनी अर्धनग्न तस्वीर दिखाकर लोगों को फंसाने का काम करती है और फिर उससे पैसे की डिमांड करती है और जो व्यक्ति उसकी डिमांड पूरी नहीं करता उसके खिलाफ एफ I R दर्ज करने की धमकी देती है।
मैं इनकी पहले दोस्त थी, जो कि ये सबसे कहती है कि मैं इनकी मुँह बोली बहन हूँ।
हुँ।
हाँ
तो कैसे प अ, अब आप अ, काम के बारे में जानिए इन इनके तब आप पर्दाफ़ाश कर रही हैं?
हाँ, ये मुझे भी उस काम में मतलब कह रही थी कि यही सब काम करके तुम आ, पैसा कमाओ, मुझे भी मतलब उसमें शामिल कर रही थी।
हुँ। हुँ। अच्छा, जैसे फ़ेसबुक में आजकल वो वीडियोज़ वगैरह जो आते हैं।
हाँ, इनका इंस्टाग्राम अकाउंट, छः इंस्टाग्राम अकाउंट है, सात फेसबुक अकाउंट है, चार सिम है। आप चेक करेंगे तो इनसे मिलेगा और उसी से लोगों को मतलब ये फंसाती हैं।
पीड़ित युवती ने बताया कि आरोपी अब तक कई लोगों के खिलाफ फर्जी रेप और अन्य मुकदमे दर्ज भी करा चुकी है। निर्दोष लोगों के खिलाफ फर्जी रेप के मुकदमे दर्ज कराकर लाखों के धन उगाही भी कर चुकी है। आरोपी अपनी दूसरी साथियों को भी इस अवैध काम में शामिल होने के लिए दबाव बना रही है, जिसका पीड़िता ने विरोध किया तो उल्टा उसे ही अब सोशल मीडिया पर बदनाम करना शुरू कर दिया, जिसको लेकर पीड़िता काफी डिप्रेशन में है।
रेप की मालकिन पल्लवी सिंह उर्फ चीकू सिंह हैं। इनका फर्जी एफ I R Allahabad से लेके कौशाम्बी हंडिया तक इनका रैकेट फैला हुआ है। पूर्व में ही दीपक पाल से इन्होंने शादी की, उसके परिवार को रेप केस में फंसाया, उनसे भी दस लाख कैश मेरे नाम जमीन करवाया, जो कि मुझे नहीं पता था कि क्यों करवा रही हैं, मैंने दाखिल खारिज नहीं किया। फिर आलम नाम के लड़के से कोर्ट मैरिज की, उनके भी परिवार को तीन सौ छिहत्तर डी में फंसाया। उनके छोटे भाई को, उन, उनके छोटे भाई मेरे आंख के सामने पच्चीस लाख कैश और दस लाख का सोना, आईफोन थर्टीन प्रो मैक्स दिया, जो जो कि मेरे साथ जाके वो अपने घर रख के आई, उसी पैसे से उनका घर बन रहा है।
हुँ। हुँ।
फिर इनकी एक मुख्य साथी हैं तोशिबा बानो उर्फ गोला, उन्होंने भी अपने ससुराल वाले के ऊपर फर्जी रेप केस करा है। एफ I R number है चार सौ बत्तीस।
हुँ।
और फिर ये फिर फिलहाल में ये फिर अपने गैंग के साथ मिलके नूर आलम के परिवार पे केस करने वाली हैं, जो कि इनका इलाहाबाद क्राइम ब्रांच में कोई जान पहचान है। इन्होंने ऐसा किसी से बात किया घर वा, घर वालों को उठाने के लिए, इसका भी सबूत मेरे पास है।
हम्म।
फिर फिर बोली है, मेरे से बता रही थी कि आ, आलम के परिवार से अभी तक अकाउंट और कैश मिला के हम एक साल के अंदर पचास लाख तक ले चुके हैं, तुम भी यही सब काम करके और पैसा कमा लो।
हम्म। हम्म। तो ये तो अब क्या ये एक ये।
पीड़िता ने जिले के आला अधिकारियों को मामले की सूचना देने के साथ ही मुकदमा दर्ज करने के लिए तहरीर भी दी। पीड़िता ने पूरे मामले को लेकर डी जी पी समेत दूसरे आला अधिकारियों को अपने ट्वीट करके भी कार्रवाई की मांग की है। रात को अनजान नंबर से व्हाट्सएप वीडियो कॉल पर कोई लड़की अपने कपड़े उतारने लगे। कॉल कटने के बाद एक वीडियो मिले जिसमें आपका अश्लील वीडियो हो। वीडियो डिलीट करने के लिए वो आपसे पैसे की डिमांड करे तो समझ जाइए कि आप साइबर ठगों के जाल में फंस गए हैं। इस तरह की जालसाजी को सेक्सटॉर्शन का नाम दिया गया है। लखनऊ समेत यूपी में इसके मामले बढ़ गए हैं। अगर सावधानी नहीं बरती तो पैसा तो जाएगा ही, मानसिक तौर पर भी परेशानी बढ़ जाएगी। एन सी आर बी के मुताबिक सेक्सटॉर्शन के शिकार सबसे ज्यादा लखनऊ के लोग हुए हैं। सेक्सटॉर्शन के गाजियाबाद में दो हज़ार इक्कीस में पंद्रह मामले दर्ज हुए, लखनऊ में अट्ठावन केस दर्ज हुए। साइबर सेल को ऐसे मामलों में बहुत कामयाबी नहीं मिली है। पंजाब केसरी टीवी के लिए प्रयागराज से सैयद रजा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।